हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल SRS Learning में। और बच्चों, ये आपकी आज की विज्ञान की दसवीं क्लास की वर्कशीट है, साइंस की, ठीक है, विज्ञान की, जिसमें आज हम गोलीय दर्पण के लिए चिन्ह परिपाटी नए, मतलब इसमें क्या हम चिन्ह के बारे में आज हम जानेंगे, साइन कन्वेंशन के बारे में हम इंग्लिश में बोलते हैं। तो क्या एक एक हम समझते जाते हैं और करते जाते हैं। क्या कि वस्तु सदैव दर्पण की बाईं ओर रखी जाती है, जैसे आपको ये जो बता रखा है ये आपका चित्र है, इसके ही आपको क्या है इन चीज़ों को समझना है कि जो आपकी जो जो वस्तु है हमेशा कहाँ रखी जाती है, दर्पण के बाईं ओर, ठीक है। जैसे आप ये, ये, ये देखो बाईं ओर रखी गई है सारी वस्तुएँ, ठीक है। मुख्य अक्ष के समांतर सभी दूरियाँ दर्पण के ध्रुव से मापी जाती हैं, जो दर्पण का ध्रुव है उससे क्या है मापी जाती हैं, ठीक है। ध्रुव के बाईं ओर, जब आप ध्रुव के बाईं ओर क्या है सभी दूरियाँ धनात्मक, जैसे ये धनात्मक लेते हैं, और अक्ष के जो इधर की साइड आप बाईं ओर क्या है आप हमेशा माइनस में लेते हैं। मुख्य अक्ष के ऊपर, जैसे आपका ये मुख्य अक्ष है इसके ऊपर जो होगा वो आप धनात्मक लेंगे, और मुख्य अक्ष के जो नीचे होगा वो उसको आप हमेशा क्या लेंगे, आप ऋणात्मक लेंगे। ऋणात्मक माने आप माइनस रखेंगे, और जो ऊपर होगा उसमें क्या है आप प्लस साइन का यूज़ करेंगे। तो ये बच्चे क्या है आप इस डायग्राम को देख के समझिएगा। और हमें याद रखने योग्य बातें क्या है हमारे कि दर्पण से वस्तु की दूरी यू, जो हमारी यू होती है वह हमेशा ऋणात्मक मतलब पॉजिटिव होती है। अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, हमेशा ऋणात्मक मतलब प्लस होती है, और उत्तल दर्पण की कैसी होती है, हमेशा धनात्मक। ये बेटा हमें याद करने वाली बात है, तो इसको हम जब बड़े बार बार इसको रिवाइज करेंगे तभी हम इसको समझ पाएँगे। और ये क्या है आपका दर्पण का सूत्र है, जिसको ये भी आपको याद करना है कि वन अपॉन, ये आपका वन है, यहाँ पर वन अपॉन एफ, ठीक है, one upon V plus one upon U, जिसमें वी क्या दे रखा है, ये दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी है कि जब आपको एक दर्पण है इसके प्रतिबिंब की दूरी कितनी बढ़नी है, यू प्रतिबिंब से वस्तु की दूरी, और जो आपकी एफ है वो क्या है आपकी फोकस दूरी, जिसको हम फोकल लेंथ भी बोलते हैं, ठीक है। तो हम सीधे अपने क्वेश्चन पे आते हैं। क्या कि समतल दर्पण का आवर्धन है, आवर्धन जो है जिसको हम एम भी लिखते हैं इंग्लिश में, वो प्लस वन है, तो ये क्या दर्शाता है, तो क्या दर्शाता है इसके आपने हमने क्वेश्चन लिख रखे हैं यहाँ पे क्या ये यह ये ये दर्शाता है कि छवि का आकार वस्तु के आकार के बराबर होगा, कि जब जो आवर्धन है हमारा जब वो प्लस वन होगा तो वो क्या दर्शाएगा कि वो दर्शाएगा कि छवि का जो आकार है वो क्या है वस्तु के आकार के बराबर होगा। तो हमारा क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि यदि दर्पण का आवर्धन माइनस वन है, माइनस ये आवर्धन माने क्या होता है मैग्निफिकेशन, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हैं, और इसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं एम। अगर माइनस वन है तो दर्पण का नाम लिखना है हमें और प्रतिबिंब के गुण बताने हैं हमें।
तो अगर हमारा हमारा क्या होगा, अगर माइनस वन होगा तो हमारा दर्पण कौन कौन सा होगा, समतल दर्पण होगा। और उसके गुण क्या होंगे, वास्तविक बनेगा प्रतिबिंब और उल्टा बनेगा, ठीक है। तो हमारा ये क्वेश्चन हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि यदि आवर्धन प्लस सिक्स है, कितना है, प्लस सिक्स प्लस छः है, तो दर्पण का नाम बताना है और प्रतिबिंब के गुण। तो दर्पण कैसा बनेगा, हमारा अवतल दर्पण बनेगा। कैसा बनेगा, अवतल दर्पण। और विशेषता कैसी है इसकी, आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनेगा और आकार में बड़ा बनेगा, ठीक है। कैसा प्रतिबिंब बनेगा, आभासी और सीधा, और आकार कैसा होगा इसका, बहुत बड़ा होगा, ठीक है, बड़ा होगा। तो ये हमारा क्वेश्चन तीन हो गए। हमारा फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा कि वस्तु किसी भी स्थिति के लिए यदि आवर्धन सदैव एक से छोटा है, क्या देखो क्या है, एक सदैव एक से छोटा है, तो क्या है हमारा दर्पण का नाम बताना है। तो हमारा सिर्फ इसमें क्या है, दर्पण का नाम बताना है। हमारा दर्पण का नाम क्या होगा, उत्तल दर्पण। क्या होगा, उत्तल दर्पण, ठीक है। और इसमें हम अगर हमारे आकार पूछते तो क्या होगा, हमारा बहुत ही छोटा बनेगा, ठीक है। अब है फिफ्थ क्वेश्चन कि यदि दस और माइनस फाइव को हो तो आवर्धन ज्ञात करो और प्रतिबिंब के गुण याद करो। ये आपका क्या है, ये आपका v दे रखा है, ठीक है, अगर और ये आपका क्या है, u दे रखा है। तो हमें क्या है, प्रतिबिंब के, हमें क्या है, इसमें आवर्धन का जो मान है वो वो ज्ञात करना है हमें, ठीक है। तो हमने इस क्वेश्चन आपके लिए ये भी सोल्व कर रखा है। पहले तो हमारा फॉर्मूला ये लगाएंगे कि m is equal to, ये मतलब आवर्धन का जो फॉर्मूला होता है ये क्या होता है, माइनस वी अपॉन you, ठीक है। इसमें v क्या दे रहा है आपको, दस दे रखा है, और u क्या दे रखा है आपको, पाँच, माइनस पाँच। तो हमने माइनस से माइनस कट गया तो हमारा क्या आ गया, प्लस दो, ठीक है। तो हमारा आवर्धन कितना आ गया, प्लस दो आ गया। और अगर इसका मान, आवर्धन का मान, आवर्धन का मान जो है धनात्मक आता है तो प्रतिबिंब कैसा बनता है हमारा, आभासी व सीधा बनता है, ठीक है। कब कि अगर हमारा जो आवर्धन है हमारा प्लस मतलब प्लस में आए तो हमारा जो मान अगर प्लस में आए, धनात्मक आए, तो हमारा प्रतिबिंब कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, और अब वो सीधा बनेगा और हमारा आभासी बनेगा, ठीक है बच्चों। तो ये हमारी आज की वर्कशीट है जिसको हमने सोल्व किया है। और बच्चों क्या है, इसको आपको ये जो आपके ये दिखा रखे हैं, ये जो चिन्ह है ये बता रखे हैं कि अगर प्लस होगा कि माइनस होगा तो क्या होगा, ये बच्चों आपको क्या है, ये याद करने वाली बात है। आपको ये आपको याद करना है, ये भी आपको याद करना है, ये भी, ठीक है, ये मतलब याद करो अब समझ के, ठीक है बच्चों। तो ये हमारी आज की वर्कशीट थी जिसमें हमने क्या है, क्वेश्चन को ज़्यादा हमने सोल्व मतलब क्वेश्चनों पे ज़्यादा हमने क्या है फोकस किया है। तो बच्चों अब हम मिलते हैं आगे की वर्कशीट के साथ। बच्चों अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक में जो है कंजूसी मत दिखाना, ठीक है। और अब मिलते हैं आगे के वर्कशीट के साथ। और आपका तहे दिल से शुक्रिया कि आप हमारी वीडियो देख रहे हैं और इसको तहे दिल से मतलब देख रहे हैं, इसके लिए आपको तहे दिल से शुक्रिया, ठीक है बच्चों। अब मिलते हैं आगे की वर्कशीट के साथ। और हमेशा खुश रहिए और कोविड नाइन्टीन से अपने आप को और अपने घर वालों को बचा के रखिए। मास्क का उपयोग करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, ठीक है बच्चों। मिलते हैं आगे की वर्कशीट के साथ। बाय बच्चों।